Covaxin का डेटा अब आ चुका है, अंतरिम विश्लेषण बहुत अच्छा लग रहा है। क्या ये आंकड़े सच्चे हैं? अगर वो सच्चे हैं तो क्या वो अच्छे हैं? क्या ये बुरे हैं? अगर ये बुरा है तो क्या ये खरा है? सब स्पष्ट कर दूंगा और अंत में कोवैक्सीन लेनी है या नहीं लेनी है वो भी बोल दूंगा। शुरू में जल्दी से बता देता हूँ, वैक्सीन अच्छी लग रही है, सेफ लग रही है, लेने में कुछ हर्ज नहीं है, लेकिन किन लोगों में लेना चाहिए उसके बारे में भी बात करेंगे। उसका जो जो अंतरिम विश्लेषण है वो इतना जल्दी कैसे आया? देखो, जब कोई वैक्सीन का तीसरे चरण में टेस्ट होता है तब वो ऐसा तय करते हैं कि इतने cases आने के बाद वो देखेंगे जो Covid के केसेस हैं वो वैक्सीनेटेड लोगों में कितने हैं, प्लेसिबो लोगों में कितने हैं, और उससे उसका वो प्रभाव नापते हैं।
Hey, Sally, can I put an appointment for someone? Yeah. Um,
लेकिन हमारे यहाँ महामारी इतने जल्दी से फैल रही है, इसलिए उनके वो उनको वो केसेस जल्दी आ, मिल गए, उन्होंने जो एक्सपेक्ट किया था उससे पहले ही मिल गए और उसका उन्होंने Data विश्लेषण करके डाल दिया है।
it's Wayne Hohenstein, S T I N. He was supposed to have an appointment yesterday with you, but he's inpatient.
वो डेटा क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि अगर आप दोनों डोज लेते हो Covaxin को तो कोवैक्सीन के तो आपको अठहत्तर फीसद प्रभाव है to prevent mild moderate Covid.
So he's re- he's assisting Dave the data Okay, perfect.
It is hundred percent effective, सौ फीसद प्रभावी है सीरियस डिसीज रोकने के लिए और almost seventy percent effective asymptomatic transmission रोकने के लिए। अगर ये सचमुच ठीक है ना तो फिर महामारी ख़त्म होने को आई। ये बहुत अच्छा डेटा है। लेकिन उसमें थोड़ा प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं है, प्रॉब्लम इतना ही है कि ये जो डेटा है वो भारत बायोटेक के भारत बायोटेक ने डाला है। उसका जिसको पीयर रिव्यू बोलते हैं, दूसरे इंडिपेंडेंट साइंटिस्ट ने उसको देख के उसका सब जांच करके वो जो डालते हैं वो शायद जून तक नहीं आएगा और हमारे पास तो अभी जून तक का समय नहीं है। मैं मूवी भी बनाता हूँ, जैसा डॉक्टर हूँ वैसे मेरा एक पहले मूवी में डायलॉग था, उसमें मैं एक फिल्म स्कूल ज्वाइन करना चाहता हूँ और कोई मुझे कहता है कि क्या ये फिल्म स्कूल अच्छा है? मतलब क्या बात कर रहे हो, ये तो दुनिया में विश्व में सबसे बड़ा फिल्म स्कूल है। लोग पूछते हैं कौन कहता है?
Yeah, Sally.
मतलब उनके वेबसाइट पे लिखा है कि वो विश्व में सबसे अच्छे हैं। तो उपरोध के साथ बात कर रहा हूँ, लेकिन ये डेटा भारत बायोटेक ने खुद डाला है।
Um,
लेकिन उसमें एक अच्छी बात ऐसी है कि आई सी एम आर जो भारत की संस्था है, बहुत अच्छे लोग हैं, और जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है वो लोग भी इनके साथ जुड़े हैं, तो ये डेटा पे भरोसा कर सकते हैं।
uh, yeah. You know what? That's our P A, um, Sarah. You, she's sitting right next to me. Do you want to talk to her? Okay.
लेकिन ये ऐसा भरोसामंद डेटा डाल देते हैं और बाद में कुछ कंफ्यूजिंग डाल देते हैं। उन्होंने एक स्टेटमेंट डाला था, वो कह रहे थे कि दोनों डोज कोवैक्सीन के लेने के बाद सिर्फ कुछ zero point zero three percent लोगों को ही कोविड होता है। उसके उसके साथ में उन्होंने यही ये भी कहा है कि कोविशील्ड अगर ले लिया आपने तो दोनों dose लेने के बाद आपको सिर्फ zero point zero three percent chance है।
I wrote a list of things to ask Doctor
वो मुझे कुछ समझ में नहीं आया। मतलब मैं अच्छी न्यूज़ के साथ झगड़ा नहीं कर रहा हूँ, मैं तो पहले से अच्छी न्यूज़ की तरफदारी करता था, लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि कोविशील्ड निन्यानवे पॉइंट नौ सात परसेंट इफेक्टिव है? तो फिर दोनों डोज लेने के बावजूद लोगों को कोविड क्यों हो रहा है? वो सब छोड़ दो, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर कर देता हूँ। अगर आपकी उम्र साठ के ऊपर है तो जो वैक्सीन जल्दी मिलती है वो ले लो। साठ के ऊपर है तो कोविशील्ड को ज़रा ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा, लेकिन कोवैक्सीन भी चलेगी, कोवैक्सीन अच्छी वैक्सीन है। अगर तीस या साठ के बीच में है तो पता नहीं यार किस किस तरफ भी, भी मुड़ सकते हो। अगर आपकी उम्र तीस के नीचे है तो अगर आप फीमेल हो, महिला हो, तो कोवैक्सीन ले लीजिए। अगर आप मर्द हो तो सोचना है कौन सी लेनी है। तो पहले तो मैं कोवैक्सीन का डेटा की कुछ बात ही नहीं कर रहा था, अभी मैं यहाँ तक आ, आ पहुँचा हूँ कि मैं कह रहा हूँ कि अगर आपकी उम्र अट्ठारह और तीस के बीच में है और आप महिला है तो कोवैक्सीन ले लो, क्योंकि मैं मैं तो डेटा की राह देख रहा था। आप कह रहे हो कि आपने तो हाथ ऊपर कर दिए, अभी मैं वीरू हूँ, आप सांबा हो, आप गन नीचे करो मैं हाथ नीचे करता हूँ ना। मैं हाथ ऊपर करना आप पे मजबूर हुआ क्योंकि पीयर रिव्यू डेटा नहीं आया था। और लोग एक इल्ज़ाम लगाते हैं, वो भी सही है, कि जब हम लोग फाइज़र, मॉडर्ना या कोविशील्ड जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने डिज़ाइन की उसकी बात करते हैं तो हम बड़े प्यार से, बड़ी लगाव से, बड़ी आत्मीयता से बात करते हैं। और जब कोवैक्सीन की बात हो तो उसके तरफ ध्यान ध्यान नहीं देते। वो कहते हैं ना, घर की मुर्गी घर की मुर्गी दाल बराबर। तो क्या इस सापत्न भाव से हम कोवैक्सीन को जांचते हैं? नहीं। कोवैक्सीन का जो डेटा डिक्लेयर किया ना, वो तीन जनवरी को करने के सिवाय अगर वो तीन फरवरी को करते पूरा डेटा साथ में जोड़ के, तो उसका बहुत अच्छा प्रभाव होता था। लेकिन अभी सोचना नहीं है। वो कह रहे हैं कि कोवैक्सीन डबल म्यूटेशन के अगेंस्ट आपको प्रोटेक्ट करता है। भाई साहब, ये डबल म्यूटेशन का लोड आप मत ले लो। रियल लाइफ में ये वैक्सीन बहुत अच्छी चल रही है। चिले में उन्होंने एक छोटी सी वैक्सीन दी, मामूली वैक्सीन थी साइनोवैक, सिर्फ बावन फीसद प्रभावी। उसका टेस्टिंग किया चौदह लाख लोगों में, वो पचासी फीसद प्रभावी है टू प्रिवेंट हॉस्पिटलाइजेशन। बहुत अच्छी चल रही है। इसराइल में तो धमाकेदार चल रही है, अमेरिका में चल रही है, यू के अब खुल रहा है। वैक्सीनेशन से ही इस महामारी का अंत हो जाएगा। तो ये डबल म्यूटेशन वगैरह कुछ ट्रिपल म्यूटेशन लोड मत लो। ये म्यूटेशन के अगेंस्ट वैक्सीन का प्रभाव शायद थोड़ा कम रहेगा, लेकिन फिर भी प्रभाव है। वैक्सीनेशन ही एक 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 ही रास्ता है जो हमको बचा देगा। और अभी जो केसेस आए हैं, हम लोग डर रहे हैं, इसके पीछे भी छुपी एक अच्छी खबर है। ये सब केसेस आ रहे हैं, क्या आपने सुना है अगले पिछले साल जिन किसको कोविड हुआ था, जिन लोगों को R T P C R positive, क्या वो दूसरी लहर में एडमिट हो रहे हैं? अगर इसका जवाब नहीं है, इसका मतलब एक बार कोविड हो गया तो अब वो सब म्यूटेशन व्यूटेशन से भी बच रहे हैं, आपको वापस कोविड नहीं हो रहा है। ये बात अगर सच है तो हम लोग छः दिन में तीन लाख केसेस आ गए। कहो हर आदमी के पीछे जो टेस्ट पॉजिटिव है उसके पीछे दस, पचास या सौ लोग खड़े हैं जो पॉजिटिव है, फिर भी हमको पता नहीं है। तो अगर एक डेढ़ करोड़ लोग दिन में ऐसा है कि R T P C R positive हो रहे हैं, कुछ भी करके अगर हम हमने इन लोगों को बचा दिया, हॉस्पिटल्स का लोड तो कम हो जाएगा लॉकडाउन से, इन लोगों को अगर हमने बचा दिया तो भारत हर्ड इम्यूनिटी की तरफ एक करोड़ स्टेप्स ले रहा है। अगर एक करोड़ स्टेप्स लेता है तो बीस तीस दिन में ये सब खत्म हो सकता है। शायद मैं गलत हूँ, लेकिन शायद मैं सच भी हो सकता हूँ, क्योंकि ये जो हर्ड इम्यूनिटी अमेरिका में कह रहे हैं नब्बे फीसद लगेगी, वो इंडिया में नब्बे फीसद नहीं लगेगी, शायद पचास फीसद ही लगेगी, छप्पन फीसद लगेगी, क्योंकि हमको जो पुराने कोल्ड, कॉमन कोल्ड के वायरस है उनकी वजह से हमको थोड़ा क्रॉस प्रोटेक्शन मिल रहा है, तो हमका बच हमारा बचाव वैसा भी हो रहा है। तो इसी वजह से अभी वैक्सीन लेके ही महामारी को ख़त्म करना है। कोवैक्सीन अच्छी वैक्सीन है, अगर आप महिला हो और यंग हो तो डेफिनेटली कोवैक्सीन ले लो। अगर थोड़े ओल्डर हो, चॉइस है तो कोविशील्ड ले लो, नहीं तो कोवैक्सीन लेने में कोई हर्ज नहीं है। वो सब में हमको बारे दिगर देखते रहे, हम उनका इंतखाब नज़र रेखते रहे। हम बेनियाज बैठे थे उनकी महफिल में, औरों की बंदगी का असर देखते रहे। क्यों करे संभालते हमें वो नाखुदा, जो खुद साहिल की आफियत से भंवर देखते रहे। आई सुबह तो बढ़ा बिजलियों का जोर, शब भर हम इंतज़ार सहर देखते रहे। इस इंतज़ार का अब अंत होने वाला है, महामारी जल्दी ख़त्म होगी। जय हिंद। Doctor Ravi Godse, Pennsylvania से।